तो यहां पर कुछ और तर्मिनोलोजी रह गई इसको अपर यहां कवर करते हैं तो यहां पर है रिवर रिवर यह नहीं नदी जो नेचुरल फ्लोग लासट नेचुरल फ्लोग ओफ्ड़ और मतलब नेचुरली फ्लोग हो रहा सकत्र यहां फिर यहां बारिस के फानी से यहां फिर जो स्नोफोल होती है उसके कारण जो जम जाता है बड़ी-बड़ी पाड़ी ओपर बफ जम जाती है तो घर में वो फीगलती है उसके कारण नेचुरल होनी चाहिए वो चीज नेचुरल होनी चाहिए तो एलार्ज नेचुरल फ् होते हुए तो यहां पर आपको यह क्लियर होना चाहिए कि पानी जा रहा है यहां पहाड़ी से बारिश के रूप में पानी बरसता है और फिर वह और लेंड के थू फिर कहां जाए वह वो समुंदर में चला जाए तो उसको अपन रीवर बोलते हैं नेच्रल फ्लो होना चाहिए अब यहां पर हैं अपने पास हैं की वाटर फॉल अब वाटर फॉल किसको बोलते हैं तो यह रीवर हैं ए रीवर डैट आफ फाल्स डाउन फ्रॉं ए ख्लिफ और रॉक बड़ी इसे गिरती हैं तो उसको अपन वाटर फॉल यहां जर्गना बोलते हैं यहां दरिया बोलते हैं उसको अपन तो वाटर फॉल उसको बोलते हैं तो बड़े से पहाड से यहां बड़ी चटान से वह अगर नीचे गिरता है वह पानी तो उसको अपन वाटर फॉल बोलते हैं अब यहां पर अपने पास आता है सी समुंद्र किसको बोलेंगे तो समुंद्र होता है और बेस्ट की बहुत कहलें चाहिए तो उसको पन क्या भोलते हैन उसको बहुत किलोमेटर और बहुत किलोमेटर Damascus पानी की मातरा हो तो और वो पानी खा रहा होना चाहिए तो उसको अपन क्या बोलते हैं सी बोलते हैं ठीक है फिर अपने पास आता है लेक अब लेक में क्या होता है कि एलार्ज एरिया ओफ वाटर डैट मतलब अंदर की तरफ तो क्या है अंदर की तरफ तो पानी पानी है और उसके चारों तरफ क्या हो सकती है उसके चारों तरफ लेंड ही लेंड है तो बीच में पानी है और उसके चारों तरफ लेंड है उसको अपन लेक बोलते हैं जील बोलते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट कर दो एंग